Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे अमृत भारत योजना के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 फरवरी को अमृत भारत योजना के तहत 2000 रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को देश को समर्पित किया है। इनमें से पाँच रेलवे स्टेशन का रीडेवलपमेंट शामिल है। इसके साथ प्रोजेक्ट में स्टेशन पर रूफटॉप प्लाजा और सिटी सेंटर विकसित करके सुविधाओं में सुधार करना भी शामिल है। 27 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अमृत भारत स्टेशनों में 19 हजार करोड़ से ज्यादा लागत के काम होंगे। इनमें सिक्किम के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला और अहमदाबाद में कालूपुर रेलवे स्टेशन का उद्घाटन भी शामिल है। इसके अलावा 24 राज्यों में लगभग 1500 रोड ओवरब्रिज और अंडरब्रिज की आधारशिला भी रखेंगे। इस मौके पे पीएम ने यह भी कहा है कि आज का प्रोग्राम नए भारत के नए वर्क कल्चर का प्रतीक है। आज भारत जो कर रहा है वह अप्रत्याशित रफ्तार से कर रहा है। आज के भारत ने छोटी चीजों का सपना देखना बंद कर दिया है। हम बड़े सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए दिन रात काम करते हैं। ये नए विकसित भारत का संकल्प है। अब हम बात करेंगे किन राज्यों में बनेंगे 1500 ब्रिज। रेलवे ने क्रॉसिंग पर दुर्घटनाओं को रोकने के लिए रोड ओवर ब्रिज और अंडरपास बनाए हैं। मंत्रालय से मिली जानकारी के अनुसार उत्तर भारत में बनने वाले बानवे आरओबी में से उत्तर प्रदेश में छप्पन, हरियाणा में सत्रह, पंजाब में तेरह, दिल्ली में चार, हिमाचल प्रदेश में एक और जम्मू कश्मीर में एक ब्रिज शामिल है। लखनऊ मंडल में इनकी संख्या तैंतालीस, दिल्ली में तीस, फिरोजपुर में दस, अंबाला में सात और मुरादाबाद में दो है। अब हम बात करेंगे अमृत भारत स्टेशन योजना क्या है। 6 अगस्त 2023 को लॉन्च की गई अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत देश भर के 1300 रेलवे स्टेशनों को आधुनिक बनाया जाएगा। इसके तहत रेलवे स्टेशनों के लिए मास्टर प्लान बनाकर सुविधाओं को बढ़ाया जाना है। इन सुविधाओं में वेटिंग रूम, कैफेटेरिया, रिटेल सुविधाएं शामिल हैं। इसके अलावा स्टेशनों पर दिव्यांगजन के लिए भी कई सुविधाएं विकसित की जा रही हैं। भारतीय रेलों के जरिए देश भर में रोजाना दो करोड़ और सालाना 800 करोड़ यात्री सफर करते हैं। इसके अलावा अरबों रुपए की माल ढुलाई भी रेलवे के जरिए की जाती है। अगर हम बात करें कि यात्रियों को इससे क्या लाभ होंगे, तो अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत स्टेशन पर आधुनिक यात्री सुविधाएं उपलब्ध होंगी, जिनमें उन्नत वेटिंग रूम, प्लेटफॉर्म पर बैठने के लिए व्यवस्थित जगह और मुफ्त वाईफाई कनेक्टिविटी शामिल है।
इसके साथ रीडेवलपमेंट होने पर इन स्टेशनों पर सुंदर भूदृश्य, इंटरमॉडल कनेक्टिविटी, बच्चों के खेलने का क्षेत्र, कियोस्क, फूड कोर्ट समेत आधुनिक यात्री सुविधाएं उपलब्ध होंगी। इन स्टेशनों को पर्यावरण और दिव्यांगों के अनुकूल पुनर्विकसित किया जाएगा। इन स्टेशन भवनों का डिजाइन स्थानीय संस्कृति, विरासत और वास्तुकला से प्रेरित होगा। इस योजना के तहत रेल यात्रियों को एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं देने की तैयारी हो रही है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश के करोड़ों रेल यात्रियों को एयरपोर्ट जैसी सुविधा देने की तैयारी की जा रही है। जानकारों का कहना है कि मोदी सरकार रेलवे का कायाकल्प करने की मुहिम तेजी से बढ़ा रही है। इस दिशा में वंदे भारत समेत कई ट्रेन चलाई जा रही है। अब रेलवे स्टेशन के विकास पर जोर दिया जा रहा है। इससे यात्रियों को बेहतर सुविधाएं मिलेंगी। वहीं दूसरी ओर रेलवे स्टेशन का विकास होने से रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। इस विकास के लिए सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को चुना गया है। 533 रेलवे स्टेशनों को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से चुना गया है। स्टेशनों का उन्नीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत से पुनर्विकास किया जाएगा। स्टेशनों पर यात्रियों को आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। इसके अतिरिक्त यह योजना स्टेशन भवनों की वृद्धि, आसपास के शहरी क्षेत्रों के साथ स्टेशनों को एकीकृत करने, मल्टी मॉडल एकीकरण को बढ़ावा देने, दिव्यांगजनों के लिए सुविधाएं प्रदान करने, टिकाऊ और पर्यावरण के अनुकूल समाधान लागू करने, गिट्टी रहित ट्रैक पेश करने और रूफ प्लाजा बनाने पर जोर देगी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.